Hello friends, welcome to my channel hashtag creative arti porwal. दोस्तों, सभी Neet 2021 स्टूडेंट्स के लिए एनटीए की तरफ से एक ऑफिशियल नोटिस आई है सेकेंड फेज़ रजिस्ट्रेशन को लेकर, साथ ही मैं री-एग्ज़ाम के बारे में भी बताऊंगी। तो जल्दी से जो बच्चे नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि सारी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आपको मेरे चैनल पर मिल सके। दोस्तों, इस वीडियो में आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी, सेकेंड फेज का रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, कब करना है, कहाँ करना है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे और री-एग्ज़ाम से इसका क्या कनेक्शन है। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको बता दूं कि री-एग्ज़ाम NEET का वो अलग चीज़ है और सेकेंड फेज़ रजिस्ट्रेशन अलग चीज़ है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है सभी स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने Neet 2021 का एग्ज़ाम दिया है। तो जो भी बच्चे NEET का एग्ज़ाम दे चुके हैं उनको सेकेंड फेज़ का रजिस्ट्रेशन करना ही पड़ेगा और ये रजिस्ट्रेशन रिज़ल्ट के पहले होगा, यानी स्कोर कार्ड रिलीज़ होने के पहले कराया जाता है और ये अभी नहीं स्टार्ट होगा। जब स्टार्ट होगा तो उसी वेबसाइट से आपको करना है जैसे आपने फ़ेज़ वन का रजिस्ट्रेशन किया था। ठीक है, अब आपको मैं पूरी इंपॉर्टेंट अपडेट जो आई है वो बता देती हूँ। कैंडिडेट ने जब फर्स्ट फेज़ का रजिस्ट्रेशन किया था उसी में सेकंड फेज़ के कॉलम्स थे रजिस्ट्रेशन के जो आपने छोड़ दिए थे, तो वहीं पर आपको स्कोर कार्ड के पहले ये रजिस्ट्रेशन कर लेना है। तो आप ये देख सकते हैं, ये सेट वन, फर्स्ट फेज़ का रजिस्ट्रेशन में आपने ये ये चीज़ें भरी थी। उसको नीचे करते हैं तो यहाँ से देखिए सेकंड फेज़ का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाता है। तो सेकंड फेज़ के रजिस्ट्रेशन में आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, क्या-क्या चीज़ें भरनी है, पहले वो देख लेते हैं। एप्लीकेशन पेज पे आपको पहले पर्सनल डिटेल्स भरनी होंगी, फिर एजुकेशनल डिटेल्स यहाँ पर ब-, भरनी होंगी। आप देख सकते हैं type of school, college, qualifying examination, state, district वगैरह। उसके बाद आपको school board, result mode, maximum grade point, CGPA, ये सारी चीज़ें आपको एक एक करके फिल करनी है। एजुकेशनल डिटेल फॉर इलेवेंथ वालों के लिए भी यही चीज़ भरनी है। फिर एडिशनल डिटेल इसमें जो है place of birth, state, district, father qualification, यानी आपको इसमें मदर और फादर की, अ, क्या क्वालिफिकेशन है, क्या ऑक्यूपेशन है, कितनी एनुअल इनकम है, ये सारी डिटेल्स फेज़ टू में भरनी पड़ती हैं। तो ये पेरेंट्स इनकम डिटेल हो गया। Uploading documents most important part है। चार इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स इसमें लगते हैं, वो आप अभी से बनवा के रख लीजिए वरना उस समय आपको दिक्कत हो सकती है। कैटेगरी सर्टिफिकेट वो भी बिल्कुल नया लेटेस्ट होना चाहिए। पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी यानी पीडब्ल्यूबी सर्टिफिकेट, अगर किसी की कोई डिसेबिलिटी है वो सर्टिफिकेट अगर आपका वो पुराना हो रहा है तो उसको फिर से न्यू करा लीजिए।
टेंथ का सर्टिफिकेट लगेगा और सिटीजनशिप सर्टिफिकेट, यानी अगर कोई एनआरआई है तो उसका सर्टिफिकेट आपको लगाना पड़ेगा। तो ये चार सर्टिफिकेट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप पहले से बनवा के रख लीजिए, जो आपको नीट के फ़ेज़ टू रजिस्ट्रेशन में काम आएंगे। और ये आपको about the state field of the respective candidates is only for the purpose of information and it does not mean that the candidate belongs to the domicile of that particular state as it needs to be reaffirmed from the DME of the respective states। तो ये सारी चीज़ें आपके लिए इम्पॉर्टेंट है सेकेंड फेज़ के रजिस्ट्रेशन के लिए। अब ये जो सेकेंड फेज़ का रजिस्ट्रेशन है ये सभी को करना है। ये अक्टूबर में स्टार्ट होगा, रिजल्ट के लगभग एक हफ्ते पहले, ठीक है। अब बात कर लेते हैं Neet 2021 re-exam की। जो बच्चे चाह रहे हैं paperleak हुआ है उसको कंडक्ट कराया जाए, तो उसके लिए ये रजिस्ट्रेशन बिल्कुल नहीं है। अगर आपका फ़ेज़ वन का ये रिज़ल्ट आ भी जाता है और अगर गवर्नमेंट या कोर्ट आपको ऑर्डर देती है कि नीट का एग्ज़ाम कराया जाएगा, तो ज़रूरी नहीं है कि उसके लिए रजिस्ट्रेशन कराया जाए। आपके पहले किए हुए रजिस्ट्रेशन पर ही आपका नीट का री एग्ज़ाम हो सकता है। तो ये बात की बात है, पहले इस पर डिसीज़न आने दीजिए। जैसे ही कोई लेटेस्ट डिसीज़न री एग्ज़ाम को लेकर आएगा, सबसे पहले आपको मेरे चैनल पर बता दिया जाएगा। तो ये पूरी इन्फॉर्मेशन थी आपकी नीट फ़ेज़ टू रजिस्ट्रेशन को लेकर, और ये उसी वेबसाइट से होगा जिस वेबसाइट से आपने फ़ेज़ वन का रजिस्ट्रेशन किया था। अगर आपने कहीं और से फॉर्म भरा था, किसी कैफ़े से, आप वहीं जाकर सेकंड फेज़ का रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे, क्योंकि जहां पर phase one registration form fill किया था उसी के नीचे फ़ेज़ टू का रजिस्ट्रेशन आपको करना है। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और साथ में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी सारी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आपको मेरे चैनल पर मिलती रहे। Thank you.